सुप्रभात बच्चों, आशा करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। MITHAI WALA पाठ के पिछले वीडियो में आपने पढ़ा कि राय विजय बहादुर के दो बच्चों ने खिलौने लेकर माँ के पास आते हैं। रोहिणी इतने सुंदर और सस्ते खिलौने देखकर सोचने लगी तथा बच्चों से पूछने लगी कि इतने सस्ते खिलौने कैसे देकर गया। लेखक आगे की कहानी में कहता है कि इसके छह महीने बाद नगर में किसी मुरली वाले के आने का समाचार फैल गया। लोग कहने लगे, भाई वाह, मुरली बजाने में वह बहुत ही उस्ताद है। मुरली बजाकर गाना सुनाकर वह मुरली बेचता है। सबसे सस्ती मुरली दो दो पैसे में बेचता है। एक व्यक्ति ने पूछा कि कैसा है वह मुरली वाला, मैंने तो उसे देखा नहीं। रोहिणी उसकी आवाज़ सुनकर पहचान गई, ये वही खिलौने वाला है जो पहले खिलौने बेचा करता था। प्रतिदिन नगर की प्रत्येक गली में उसका मादक मृदुल स्वर सुनाई पड़ता और आवाजें आने लगती, बच्चों को बहलाने वाला मुरलिया वाला आया रे। रोहिणी ने अपने पति के द्वारा इस मुरली वाले को बुलाने के लिए कहा। उस समय विजय बाबू एक समाचार पत्र पढ़ रहे थे। उसी तरह उसे लिए हुए वे दरवाजे पर आकर मुरली वाले से बोले, क्यों भाई, किस तरह देते हो मुरली? इसी बीच बच्चों के कानों में जैसे ही मुरली वाले की आवाज़ सुनाई पड़ती है, सारे बच्चे दौड़ते हुए मुरली वाले के पास आते हैं। लेखक कहता है कि किसी की टोपी गली में गिर पड़ी, किसी का जूता पार्क में ही छूट गया और किसी का पजामा ही ढीला होकर लटक आया था। इस तरह दौड़ते हाँफते हुए बच्चों का झुंड आ पहुँचा। एक साथ सभी बच्चे बोल उठे, हम भी लेंदे मुरली और हम भी लेंदे मुरली। मुरली वाला प्रसन्नता से गदगद हो उठा और बोला, सबको देंगे भैया, लेकिन जरा ठहरो। मुरली वाला कहता है कि मेरे पास एक नहीं पूरी सत्तावन मुरलियाँ हैं। आगे लेखक कहता है, हाँ बाबूजी, आपने क्या पूछा, कितने में दी? दी तो वैसे तीन तीन पैसे के हिसाब से है, पर आपको दो पैसे में ही दे दूँगा।
तो बच्चों, आज की कहानी में बस इतना ही। चलो देखते हैं कि आज आप लोगों ने क्या सीखा। बहुविकल्पी प्रश्न। रोहिणी ने मुरली वाले की बातें सुनकर क्या महसूस किया? आपके विकल्प हैं का ऐसे फेरे वाले आते जाते रहते हैं, खा वह महंगा सामान बेचता है, गा स्नेही ऐसा स्नेही फेरी वाला पहले नहीं देखा, घा मुरली वाला अच्छा व्यवहार नहीं करता। तो बच्चों आपके सही विकल्प क्या हैं? गा ऐसा स्नेही फेरी वाला पहले नहीं देखा। आपका अगला प्रश्न है, रोहिणी को मुरली वाले के स्वर से किसका स्मरण हो आया? का मिठाई वाले का, खा खिलौने वाले का, गा फेरी वाले का, घा बच्चों का। तो बच्चों आपका सही विकल्प क्या है? खा खिलौने वाले का। आपका अगला प्रश्न है, जिस समय मुरली वाला गाकर आवाज देता है उस समय विजय बाबू क्या कर रहे थे? आपके विकल्प हैं का पढ़ रहे थे, खा समाचार पत्र पढ़ रहे थे, गा बैठे हुए थे, घा सो रहे थे। तो बच्चों आपका सही विकल्प क्या है? खा समाचार पत्र पढ़ रहे थे। आपका अगला प्रश्न है, मुरली वाले के पास कितनी मुरलियां थी? आपके विकल्प हैं का पचास, खा सत्तर, गा चालीस, घा सत्तावन। तो बच्चों आपका सही विकल्प क्या है? घा सत्तावन। प्रश्न अभ्यास के प्रश्न, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आपका पहला प्रश्न है, रोहिणी के पति का क्या नाम था? रोहिणी ने उनसे किसे बुलाने के लिए क्यों कहा? नगर में क्या समाचार फैल गया था? धन्यवाद बच्चों। अगले दिन नए वीडियो के साथ हम पुनः मिलते हैं।